जय हिंद दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे YouTube channel में। आज की वीडियो में हम लेकर आए हैं आपके लिए महत्वपूर्ण क्वेश्चन आंसर उषा प्रियंवदा जी से संबंधित। वीडियो पूरा अवश्य देखना है। अगर आप चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें, वीडियो को लाइक कर लें और ज़्यादा से ज़्यादा वीडियो को शेयर करें। बहुत ही महत्वपूर्ण क्वेश्चन है उषा प्रियंवदा जी से संबंधित। और सेल्फ स्टडी क्लासेस ऐप भी आपको डाउनलोड करना है, जहाँ पर आपके लिए हिंदी साहित्य का संपूर्ण कोर्स उपलब्ध है, हिंदी साहित्य की टेस्ट सीरीज उपलब्ध है और इसी के साथ आपके लिए यहाँ पर 2020 टेस्ट सीरीज फ्री करवाई जाती हिंदी साहित्य की, तो इससे भी आप अवश्य जुड़ें। प्ले स्टोर से self study classes app download कीजिए और अपनी तैयारी में लग जाइए। उषा प्रियंवदा फर्स्ट क्वेश्चन देखिए। उषा प्रियंवदा जी से फर्स्ट क्वेश्चन यहाँ पर पूछा गया है, उषा प्रियंवदा को किस कहानी से एक प्रतिष्ठित कहानीकार के रूप में मान्यता मिली? तो वह कौन सी कहानी है? कोई दूसरा, एक कोई दूसरा, वापसी, मैंने जहर दिया था या वनवास। ये चार विकल्प हैं। क्वेश्चन नंबर आपका 1 है और राइट आंसर है आपका बिल्कुल सही यहाँ पर विकल्प नंबर बी यानी कि वापसी कहानी, जो कि मानी जाती है उषा प्रियंवदा की महत्वपूर्ण कहानी, जिससे इनको एक प्रतिष्ठित कहानीकार के रूप में मान्यता मिली। क्वेश्चन नंबर आपका 2 पूछा, उषा प्रियंवदा का जन्म कब हुआ था? क्वेश्चन नंबर 2 है, महत्वपूर्ण क्वेश्चन आपसे पूछा गया है, उषा प्रियंवदा का जन्म कब हुआ था ये बताना है। तो बिल्कुल सही राइट आंसर होगा आपका यहाँ पर, क्या है सही आंसर? तो विकल्प नंबर आपका यहाँ पर सी राइट आंसर है 1931 ईस्वी। 1931 ईस्वी आपका सही आंसर है। उषा प्रियंवदा का जन्म कहाँ पर हुआ था? क्वेश्चन नंबर 3 का सही आंसर बताइए, इनका जन्म कहाँ पर हुआ था उषा प्रियंवदा जी का? महत्वपूर्ण क्वेश्चन आपसे पूछा गया है यहाँ पर और बिल्कुल सही राइट आंसर है कानपुर, उत्तर प्रदेश में इनका जन्म हुआ था। तो विकल्प नंबर आपका बी यहाँ पर सही आंसर है, बिल्कुल सही। क्वेश्चन नंबर 4 पूछा है, उषा प्रियंवदा ने किस विश्वविद्यालय से अंग्रेजी में PhD की उपाधि प्राप्त की थी? इलाहाबाद विश्वविद्यालय से, जबलपुर विश्वविद्यालय, लखनऊ या फिर कानपुर। क्वेश्चन नंबर 4 आपसे पूछा गया है कि उषा प्रियंवदा ने किस विश्वविद्यालय से अंग्रेजी साहित्य में जो है PhD की उपाधि प्राप्त की थी? तो इलाहाबाद विश्वविद्यालय से। क्वेश्चन नंबर 5 पूछा है, उषा प्रियंवदा की कहानी नहीं है। चार विकल्प आपके यहाँ पर दिए गए हैं, देखिए ये रहे आपके चार विकल्प। तो यहाँ पर पूछा उषा प्रियंवदा की कहानी नहीं है, तो आपका यहाँ पर सही आंसर होगा क्वेश्चन नंबर 5 का राइट आंसर है कॉमरेड। कॉमरेड जो है ये उषा प्रियंवदा जी की कहानी नहीं मानी जाती है। वापसी कहानी का प्रकाशन वर्ष बताना, जो कि इनकी बहुत ही महत्वपूर्ण इनकी कहानी मानी जाती है वापसी, और इसका प्रकाशन वर्ष आपसे यहाँ पर पूछा गया है। क्वेश्चन नंबर 6 है और बिल्कुल सही राइट आंसर है आपका वापसी कहानी का प्रकाशन वर्ष माना जाता है 1960 ईस्वी। विकल्प नंबर 1 सही आंसर होगा। उषा प्रियंवदा का प्रथम उपन्यास है रुकोगी नहीं राधिका, शेष यात्रा या फिर 55 खंबे लाल दीवारें या भया कबीर उदास। तो आपका सही आंसर है यहाँ पर देखिए उषा प्रियंवदा का प्रथम उपन्यास पूछा है तो ये माना जाता है कौन सा? 55 खंबे लाल दीवारें, ये इनका प्रथम उपन्यास है उषा प्रियंवदा जी का। क्वेश्चन नंबर 8 पूछा है 55 खंबे लाल दीवारें उपन्यास का प्रकाशन वर्ष क्या माना जाता है? बताइए। 1967, 1961, 1969, 1960। राइट आंसर है क्वेश्चन नंबर 8 का विकल्प नंबर बी 1961 आपका सही आंसर होगा। बिल्कुल सही, बहुत बढ़िया। रुकोगी नहीं राधिका का प्रकाशन वर्ष आपको बताना है, बताइए कब हुआ था इसका प्रकाशन वर्ष रुकोगी नहीं राधिका? उपन्यास है, महत्वपूर्ण उपन्यास है। 1967, 1962, 1969, 1960। तो राइट आंसर है रुकोगी नहीं राधिका उपन्यास का प्रकाशन 1967 में हुआ था। महत्वपूर्ण क्वेश्चन ये आपसे यहाँ पर पूछा गया है। क्वेश्चन नंबर 10 देखते हैं, उषा प्रियंवदा के उपन्यासों का जो है यहाँ पर प्रकाशन वर्ष के अनुसार सही क्रम किस विकल्प में है, ये आपको यहाँ पर बताना है। क्वेश्चन नंबर 10 है और 10 का राइट आंसर बताना है। तो बिल्कुल सही राइट आंसर है आपका विकल्प नंबर यहाँ पर सी राइट आंसर है। शेष यात्रा, अंतर्वसी, भया कबीर उदास और नदी, ये जो है आपका सही आंसर। देखिए शेष यात्रा, शेष यात्रा का प्रकाशन वर्ष की बात करें तो 1984 में इसका प्रकाशन हुआ था शेष यात्रा का 1984 में। अंतर्वसी का कब हुआ था प्रकाशन? 2000 में अंतर्वसी का हुआ था। भया कबीर तो इसका 2007 में प्रकाशन हुआ था। और नदी, नदी का प्रकाशन 2013 में इसका प्रकाशन हुआ था। क्वेश्चन नंबर आपका यहाँ पर 11 पूछा, भया कबीर उदास उपन्यास का प्रकाशन वर्ष बताना है। अब भी हमने आपके लिए बताया है क्या है इसका सही आंसर। तो आपका सही आंसर है इसका यहाँ पर देखिए 2013 है, ये नहीं होगा, यहाँ पर 2007 होता, 7 है राइट आंसर, 2007 आपका सही आंसर होगा। 2007 राइट आंसर है आपका, बिल्कुल सही राइट आंसर। अगला क्वेश्चन देखते हैं, नदी उपन्यास का प्रकाशन वर्ष आपको बताना है। नदी उपन्यास का प्रकाशन वर्ष क्या माना जाता है? चार विकल्प आपके यहाँ पर दिए गए हैं, क्या होगा सही आंसर? तो बिल्कुल सही राइट आंसर है यहाँ पर नदी, नदी उपन्यास का प्रकाशन वर्ष सही आंसर है आपका यहाँ पर विकल्प नंबर यहाँ पर 1 सही आंसर है। और अंतर्वसी उपन्यास का प्रकाशन वर्ष बताना है तो अंतर्वसी का आपके लिए अभी बताया था 2000 ईस्वी माना जाता है अंतर्वसी का इसका प्रकाशन, अंतर्वसी उपन्यास का प्रकाशन 2000 ईस्वी माना जाता है। क्वेश्चन नंबर 14 आपसे पूछा गया है यहाँ पर इनमें से कौन सा उपन्यास उषा प्रियंवदा का नहीं है, नहीं पूछा है आपसे यहाँ पर, तो बताइए।
क्वेश्चन नंबर आपका यहाँ पर महत्वपूर्ण है 14 है और इनमें से कौन सा उपन्यास उषा प्रियंवदा का नहीं है? रेगिस्तान विकल्प नंबर 1 आपका सही आंसर होगा। कितना बड़ा झूठ कहानी संग्रह का प्रकाशन वर्ष बताइए, जो कि महत्वपूर्ण क्वेश्चन पूछा गया है कि कितना बड़ा झूठ, ये इनका कहानी संग्रह माना जाता है उषा प्रियंवदा जी का, और इसका प्रकाशन 1971, 1972, 1973, 1974। तो आपका सही आंसर होगा 1972 ईस्वी इसका प्रकाशन वर्ष माना जाता है। मैंने जहर दिया था कहानी संग्रह का प्रकाशन वर्ष बताइए। क्वेश्चन नंबर 16 है, महत्वपूर्ण क्वेश्चन है। मैंने जहर दिया था कहानी संग्रह का प्रकाशन वर्ष बताना है। 16 का सही आंसर क्या होगा? तो बिल्कुल सही राइट आंसर है 1961 आपका सही आंसर है 1961 राइट आंसर, बहुत बढ़िया। कोई एक कोई दूसरा कहानी संग्रह का प्रकाशन वर्ष बताइए। एक कोई दूसरा कहानी संग्रह का प्रकाशन वर्ष आपके लिए बताना है, तो आपका सही आंसर है 1900, क्या होगा राइट आंसर? 1966 होगा राइट आंसर। एक कोई दूसरा कहानी संग्रह माना जाता है उषा प्रियंवदा जी का, जिसका प्रकाशन है 1966। तो इस प्रकार अपन ने यहाँ पर देखिए उनने यहाँ पर उषा प्रियंवदा जी से संबंधित महत्वपूर्ण क्वेश्चन आंसर। कैसा लगा ये वीडियो कमेंट में जरूर बताएं। अगर आप चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें, वीडियो को लाइक कर लें और ज़्यादा से ज़्यादा वीडियो को शेयर करें ताकि अन्य लोग भी यह वीडियो देख सकें। सेल्फ स्टडी क्लासेस आप डाउनलोड कीजिए, जहां पर हिंदी साहित्य का संपूर्ण कोर्स आपके लिए उपलब्ध है। हिंदी साहित्य की टेस्ट सीरीज आपके लिए यहाँ पर उपलब्ध है। इसी के साथ आपके लिए यहाँ पर 2020 टेस्ट सीरीज फ्री करवाई जाती है सप्ताह में 2 दिन, तो इससे भी आप अवश्य जुड़ें। तो self study classes app download कीजिए प्ले स्टोर से और अपनी तैयारी में लग जाइए। सरसा पब्लिकेशन कविमाला वस्तुनिष्ठ प्रश्न की ये बुक है, तो आप इसको भी खरीद सकते हैं। आज की वीडियो में बस इतना ही। सभी के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। जय हिंद।